प्रशन पाँच वक्र एक्स स्क्वाइर बटे चार प्लस वाई स्क्वाइर बटे पच्चिस बरावर एक पर वे बिन्दू ग्याद कीजे जहां इस परश रेखा एला प्रशन है एक्स अक्ष के समानतर है और दूसरा प्रशन है भाई अक्ष के समानतर है अब देखो यदि क कोई रेखा x अक्ष के समानतर है तो वो इस प्रकार से होगी। अर्थात x अक्ष की धनात्मक दिशा से वो 0 डिगरी का कौर बनाएगी। तो टेल 0, 0 होता है रेखा की प्रमणता 0 होगी। अर्थात byy dx बराबर 0 होगा। दूसरा यदि रेखा y अक्ष के समानतर है तो रेखा इस प्रकार से होगी। अर्थात वो x अक्ष के धनात्मक दिशा के साथ 90 डिगरी का कौर बनाएगी। तो dy y dx इस इस इस्तिती में अनंत होगा जिसको हम 1 बटा 0 लिख सकते हैं। अब हम पहले प्रशन को देखते हैं x अक्ष के समानतर। वक्र का समीकरण हमें ये मिला है। हम जानते हैं ये एक दीरगवरत इलिप्स का समीकरण है। तो हम इसको x के सापेक्ष अवकलन करते हैं। x के सापेक्ष अवकलन करने से मान हो गया 2x बटा 4 प्लस 2y बटा 25 y का पुनहे किया dy by dx बराबर 0। ये मिलता है। दो पूरे समीकरण में हम भाग लगा सकते हैं 2 का। तो x बटा 4 प्लस y बटा 25 इंटो dy by dx बराबर 0 हो गया। इस इंप्लाइज y बटा 25 dy by dx बराबर माइनस x बटा 4 अर्थात dy by dx बराबर हो गया। माइनस 25 बटा 4 x बटा y ये हमें प्राप्त हुआ। अब मान लिया जिस बिंदू पर इस पर रेखा है वो x1 y1 है। तो dy by dx x1 y1 पर माइनस 25 बटा 4 इंटो x1 बटा y1 होगा। ये मान dy by dx का रेखा की प्रमणता का उस बिंदू पर मान इस मान के बराबर होगा। अब चूंकि पर्थम जो इस्थिती है वो है x अक्ष के समानता है तो dy by dx को मैं 0 के बराबर कर दूँगा। तो इसलिए माइनस 25 बटा 4 इंटो x1 अपॉन y1 यहाँ 0 के बराबर हो जाएगा पहले स्थिती में। जब यह 0 के बराबर हो गया तो this implies x1 बराबर 0 हो गया। x1 का मान 0 के बराबर हो गया। अब x1 बराबर 0 मुझे इस समीकरण में रखना है। क्योंकि x1 y1 इस समीकरण में वक्र पर इस्तिते एक बिंदू है तो x1 y1 इसको भी satisfy कर रहा है। तो मान रखने पर क्या हो गया। 0 बटा 4 प्लस y1 स्कोयर बटे 25 बराबर 1 यह मिलता है। जो हमें देता है y1 स्कोयर बराबर हो गया 25 दोलों पक्षों में वर्गमूल लें तो y1 बराबर क्या हो गया। प्लस माइनस 5 अर्थात एक बिंदू तो हो गया 0,5 और दूसरा हो गया 0 माइनस 5। यह दो हमें बिंदू मिलते हैं जबकि इस पर श्रेखा x अक्ष के समानतर है इस वक्र पर। अब हम दूसरे प्रशन को लेते हैं y अक्ष के समानतर है इस स्थिती में मुझे dy y dx का जो मान हमने प्राप्त किया है इसे 1 बटा 0 के बराबर करना है तो माइनस 25 बटा 4 x1 बटे y1 यह बराबर हो गया 1 बटा 0 अर्थात यह हमें देता है y1 बराबर 0 इस इंप्लाइज y1 बराबर 0 उन्हें y1 का यह मान हम इस समी करन में रख दें तो x1 square बटा 4 प्लस 0 बटा 25 बराबर हो गया 1 जो हमें देता है इस इंप्लाइज x1 square बराबर हो गया 4 अर्थात x1 का मान हो गया प्लस माइनस 2 पहले इस्तिती में हमें प्लस 2 लेना है तो बिंदू क्या जाएगा 2,0 क्योंकि y1 का मान 0 है दूसरी इस्तिती में हमें माइनस 2 लेना है